यहोवा एलियोन सृष्टिकर्ता मेरा पिता बन गया। यहोवा एलियोन सृष्टिकर्ता मेरा पिता बन गया। अब तो मैं सनात हूँ, अब तो मैं सनात हूँ।
मैंने पिछले हफ्ते आपको कह के दिया, इस जो स्वभाव, इस जो ग्रीड है ना, लालच बोलते हैं ना, लालच उनका जिंदगी में बहुत हानिकारी बन गया। हालेलुया। उसी कारण से उन्होंने जाके यहूदी लोगों का महायाजकों का साथ में एक प्लानिंग बनाया। उनको जाके कहा, तुम थोड़ा पैसा मुझे दे दो, थोड़ा पैसा मुझे दे दो, मैं क्या करेगा, यीशु को पकड़वा के दे देगा। हालेलुया। मेरा सवाल, यीशु को पकड़ने के लिए महायाजकों को यूदा का क्या जरूरत था? क्योंकि यीशु एक पॉपुलर गुरु है, उनको सभी लोग पहचानते हैं। अभी महायाजकों उनका सेना समेत जाके यीशु को अरेस्ट कर सकते हैं। अभी इनका मदद का क्या जरूरत था? एक दो बात आप समझ लो। एक बात, यीशु का ज्यादा करके सेवकाई होते था गलीली करके जगह में। कहा? गलीली। और ये जो घटना हो रही जेरूशलेम करके शहर में, गलीली थोड़ा दूर है। गलीली से यीशु और उसका चेलों अभी जेरूशलेम में आया है। तो जेरूशलेम शहर में रहने वाला महायाजकों, याजकों, धर्म का सरदार लोग कभी भी यीशु को देखा नहीं, क्योंकि यीशु का, यीशु का सेवकाई कहाँ होते? गलीली में होते। यीशु के बारे में काफी सुना है, काफी चर्चा किया है, लेकिन कभी भी यीशु को देखा नहीं। और यीशु ने जेरूशलेम शहर में अभी नया नया आया है, किस मकसद रखे आया? जेरूशलेम शहर में बहुत बड़ा पर्व, बहुत बड़ा त्योहार होने वाला था, बड़ा फेस्टिवल, यहूदी लोगों का सबसे बड़ा एक फेस्टिवल है। उस फेस्टिवल को कहते हैं फसह का फेस्टिवल, पास ओवर। अंग्रेजी में क्या कहते हैं? पास ओवर। पास ओवर का फेस्टिवल होने वाला था। इस पास ओवर का फेस्टिवल का समय में यीशु शहर में पहुंचा। और पास ओवर फेस्टिवल का खासियत क्या था मालूम है? पास ओवर फेस्टिवल सालों साल से यहूदी लोग हर साल करने वाला एक त्योहार था। उस त्योहार में ऐसे होते था, एक मेमने को वो लोग क्या करेगा, अलग करके रखेगा। और उस मेमने को जिस दिन जो फेस्टिवल का दिन है, फसह का दिन है, उस दिन उस मेमने को काटेगा। हर साल ये लोग ये करते, हर साल, एवरी ईयर। और एवरी ईयर क्यों करते मालूम है? क्योंकि एक दृष्टांत, एक सिंबोलिज्म था। क्या सिंबोलिज्म था? उसे काफी हजारों साल पहले यहूदी लोगों को इसे वायदा मिला था। क्या वायदा मिला था? परमेश्वर का मेमना, कौन? यीशु मसीह, परमेश्वर का पुत्र धरती में उतर आएगा, उनका मृत्यु का द्वारा, हालेलुया, अपने ऊपर गिरने वाला सारा परमेश्वर का क्रोध मिटा जाएगा। अभी उसी त्योहार में यीशु का मृत्यु हो गया, उसी त्योहार में यीशु का मृत्यु हो गया। अर्थ क्या है मालूम है? परमेश्वर ने उसी समय में जो सच्चाई का मेमने को धरती में भेजा, वो कौन था? यीशु मसीह था। सालों साल से एक शाडो, एक परिचय का रूप में एक मेमने को काट रहे, लेकिन अभी कौन उतरा आया? यीशु मसीह। वो परिचय नहीं है, वो ओरिजिनल है, ओरिजिनल मेमना, परमेश्वर का मेमना। ऐसे क्यों बुलाया? क्योंकि उन्होंने कैसे एक मेमने को बलि देते वैसे अपना बलि देने के लिए आया, परमेश्वर का मेमना था। इसलिए यीशु को लैम्प ऑफ गॉड बुलाया था। और ये बात भी मैं बोल के देना चाहता हूं, यीशु का बलिदान से अपना सारे अपराधों को क्षमा मिला। और वचन में क्या लिखा है मालूम है? उस, उस जो बलिदान, आखिरी बलिदान था, उसके बाद में पापों के लिए, अपराधों के लिए वापस बलि चढ़ाने का जरूरत नहीं था। तो यीशु मरने के लिए तैयार होके आया था। और यीशु को जानते ये सब हादसा कहां होने वाला है? यरूशलेम में होने वाला है, गलीला में वो रहते, इसलिए उस पर्व का समय आ गया, उन्होंने सीधा यरूशलेम में पहुंचा। यीशु को जानते था, उन्होंने मरने के लिए आया। और जैसे ही इन्होंने यरूशलेम शहर में उस जो गधा का बछड़ा के ऊपर प्रवेश किया, क्या हो गया मालूम है? हालेलुया। बहुत बड़ा भीड़ यीशु के साथ में आया था, बहुत बड़ा भीड़, क्योंकि बहुत बड़ा गुरु है। हजारों लोग यीशु को पीछा करके यरूशलेम में पहुंचा। और ये बात भी आप समझ लो, यरूशलेम में सबसे बड़ा पर्व त्योहार हो रहे। अब समझ लो कुछ शहर में बड़ा त्योहार हो रहे, साल में सिर्फ एक बार होने वाला त्योहार और सबसे बड़ा त्योहार, तो पूरा देशवासियों उस शहर में आ चुका है।
वैसे समय में यीशु क्या किया, उस शहर में प्रवेश किया। हजारों उनको पीछे किया, एक बड़ा जुलूस यरूशलेम शहर में प्रवेश किया और लोग यीशु का हालेलुया साथ में जो लोग था उन्होंने नारा लगाना शुरू किया, उन्होंने स्तुति करना शुरू किया, उन्होंने आराधना करना शुरू किया। क्या स्तुति किया मलबे, क्या आराधना किया मलबे? दाऊद का संतान को होशन्ना बोल के स्तुति गीतों गा के आराधना करना शुरू किया। जैसे यीशु यरूशलेम शहर में प्रवेश किया, नेक्स्ट वीक यीशु को पकड़ा दिया। यूदा उसके लिए मदद किया। यूदा मदद करने के कारण यीशु यरूशलेम शहरवासी नहीं है, गलीला से। इधर का याजक लोग, इधर का सेना यीशु को पहचानता नहीं है। दूसरा बात, दूसरा बात, बाकी उनका चेलों से यीशु का आकार में, यीशु के कपड़ा पहने का रीति में कुछ फर्क नहीं था। बाकी चेलों कैसे कपड़ा पहनते उसी रीति में यीशु भी क्या किया। बाकी चेलों कैसे बाल काटते वैसे ही यीशु ने भी बाल काटा। बाकी चेलों कैसे दाढ़ी बनाए वैसे ही यीशु ने भी। हेलो, इसीलिए यूदा को याजक लोग बोला तुम, तुम हमें मदद करना पड़ेगा, क्योंकि सबको दिखने में एक ही जैसे पत्रुस, याकूब, यूहन्ना, यीशु सब, सब लोग साथ में जाएगा तो यीशु को अलग करने के लिए कुछ आइडेंटिफिकेशन सब, सब लोग देखने के लिए की जैसे। इसलिए जो पहचान वाला किसी एक व्यक्ति का मदद चाहिए, कौन इसमें ओरिजिनल यीशु है, उसको पकड़ने के लिए। और यूदा ने क्या किया मालूम है? यूदा ने महायाजकों के साथ में एक एग्रीमेंट बनाया। महायाजकों को बोला अगर तीस दिनार मुझे देते तो मैं क्या करने वाला है, यीशु को पकड़ के देने वाला। कितना दिनार? तीस दिनार। इस औरत ने कितना दिनार यीशु के पाँव में हालेलुया ओ लगाने के लिए इस्तेमाल किया? तीन सौ दिनार। एक स्त्री उनके एक वर्ष का पूरा मेहनत यीशु के पाँव में रखने के लिए तैयार था, लेकिन उसी जगह में एक यीशु का चेला उसका टेन परसेंटेज है ना, वन टेंथ, सही है ना, हालेलुया, उसका एक दसमस के लिए क्या किया, टेन परसेंटेज के लिए यीशु को धोखा दिया। आप बात समझ लो, कुछ लोग सब कुछ यीशु को समर्पण करने के लिए तैयार है, उनका जिंदगी पूरा यीशु के चरणों में रखने के लिए तैयार है। कुछ लोग छोटे छोटे बातों के लिए यीशु को इनकार करने वाला लोग है, यीशु को त्यागने वाला लोग है। मैं आज और भी एक बात बोलना चाहता हूं, क्यों इस स्त्री ने इतना यीशु को प्यार किया?
क्यों यूदा छोटे छोटे बातों के लिए यीशु को हल धोखा दिया? हालेलुया। यूदा कभी भी यीशु का अनुभव किया व्यक्ति, यीशु के साथ में चलते था, चमत्कार देखते था, लेकिन खुद का जिंदगी में कभी भी एक चमत्कार हुआ नहीं। मैं आपको भी पूछना चाहता हूं, आप कितना साल से यीशु का पीछा कर रहे हैं? आप सुना है उनका जिंदगी में प्रभु चंगाई दिया, इनका जिंदगी में प्रभु चंगाई दिया, क्या आपका जिंदगी में कभी यीशु का अनुभव किया? हालेलुया। नहीं अनुभव किया तो आपका जो विश्वास सिर्फ आपका ब्रेन में रहने वाला विश्वास है। Hallelujah. It's just a knowledge, सही है ना? अब यीशु को जानते लेकिन कभी भी क्या किया नहीं, अनुभव किया नहीं। लेकिन मरियम का विश्वास ऐसा नहीं है। मरियम का विश्वास, मरियम यीशु को अनुभव किया है। आज मेरे सामने बैठा काफी लोगों के बारे में मैं बोलना चाहता हूं, आपने यीशु को क्या किया है? अनुभव किया। यीशु का अनुभव किया लोग हाथ उठा के अच्छा हालेलुया बोलिए, जोर से बोलिए हालेलुया। अगर आपने यीशु को कम से कम जिंदगी में एक बार अनुभव किया, आप यीशु को चोट नहीं पाऊंगा, यीशु को भूल नहीं पाऊंगा, यीशु को धोखा दे नहीं पाऊंगा। That's a secret. Hallelujah. जो व्यक्ति ऐसे ही पीछा करता था, who never experienced the power of God, परमेश्वर का सामर्थ्य को कभी अनुभव नहीं किया व्यक्ति, मौका मिला, उन्होंने क्या किया? गलती किया। हालेलुया। उनका मन के अंदर यीशु का पीछा करने के लिए एक ही मकसद था। क्या मकसद था? एक कमाई का रास्ता है, क्या मिलेगा मुझे। लेकिन उस स्त्री का अवस्था वो नहीं था। हालेलुया। उन्होंने यीशु को अनुभव करके प्यार किया। मैं बोलना चाहता हूं, हमें भी यीशु को अनुभव करना है। परमेश्वर का वचन में क्या लिखा है मालूम है? Oh taste and see that the Lord is good. Oh taste and see that the Lord is, अर्थ क्या है? चख के अनुभव करो परमेश्वर भला है। चख के अनुभव करो यीशु भला है। आपने काफी लोगों का अनुभव सुना है, उन्होंने कहा यीशु भला है, इन्होंने कहा यीशु भला है। मैं बोलना चाहता हूं, आप खुद चख के अनुभव करो यीशु भला है। God is good. Amen. God is good. Amen. He's always good. Hallelujah. हमेशा अच्छा है। मरियम चख के अनुभव किया है, यूदा चख के अनुभव नहीं किया। यूदा का जिंदगी में कुछ अनुभव है नहीं, उनको ये चोरी का ही काम चलते हैं। हालेलुया। आखिरी में क्या हो गया मालूम है? यीशु को धोखा देके तीस सिक्का के लिए उन्होंने यीशु को क्या किया? बेच डाला।
और यीशु को पकड़ के लेके गया। वचन में क्या लिखा है मालूम है? अलग अलग अदालत में यीशु के बारे में चर्चा हो गया। महायाजकों उसका अदालत में लेके गया, पिलातोस का अदालत में यीशु को लेके गया, हेरोदा राजा का राज्यसभा में यीशु को लेके गया। इन सारे लोग क्या कहा मालूम है? मैं इस इंसान में कोई दोष नहीं देखा है, इनमें कुछ मिस्टेक नहीं है। सब लोग एक साथ बोले इन्होंने कुछ गलती किया नहीं। पिलातोस क्या कहा मालूम है? उस समय का रोम का, रोम का सरकार का गवर्नर, उस देश का गवर्नर था पिलातोस। पिलातोस का राज्यसभा में, उसका सभा में यीशु को लेके आया। पिलातोस सभी बातों सुनने के बाद में कहा, देखो इस इंसान में मैं कुछ गलती नहीं पाया। और यीशु को पूछते हैं, क्या तुम सचमुच में राजा है? अलग अलग क्वेश्चन आ गया। सत्य का मतलब क्या है? क्या पूछा? सत्य का मतलब क्या है? अलग अलग क्वेश्चन आया। एक साइड में यहूदी लोग खड़ा होकर यीशु के ऊपर दोष लगा रहे, लेकिन यीशु चुपचाप खड़ा था। पिलातोस क्या कहा मालूम है? तुम क्यों चुप खड़ा है? तुम क्यों चुप खड़ा है? Why you are keeping silent? मैं आपको पूछना चाहता हूं, अगर कोई भी अपने ऊपर दोष लगाएगा, हम चुप खड़ा रहेगा क्या? हम उसका डबल आवाज से क्या करेगा? वापस जवाब दे देगा। हम अपने आप को क्या करने के लिए कोशिश करेगा? धर्मी ठहराने के लिए कोशिश करेगा। We will try to prove that we are innocent. सही है ना? हम कोई भी चुप रहेगा नहीं। यीशु ने चुप रहा था। अलग अलग सवाल हो हमारे लोग दोष लगा रहे। आखिर में पिलातोस क्या बोला मालूम है? अरे तुमको जानता नहीं है, तुम चुप रहेगा तो तेरे ऊपर सजा मिलने वाला है। तुमको जानता नहीं है मेरे पास अधिकार है तुम्हें छोड़ने के लिए, तुम कुछ मुंह खोल के बोलो मैं तुम्हें छोड़ने वाला है। यीशु चुप रहा। क्यों चुप रहा? यीशु ने क्या कहा मालूम है? जब तक ऊपर से अधिकार नहीं मिला तेरे पास कुछ अधिकार है नहीं है। मेरा राज्य शारीरिक नहीं है, मेरा राज्य, मैं राजा है, लेकिन दुनिया का कोई राज का राजा नहीं है। मैं एक आत्मिक, एक आत्मिक साम्राज्य का राजा है मैं। हालेलुया। मैं चाहे तो एक लेगियोन से ज्यादा सेना को स्वर्ग से बुला पाऊंगा, स्वर्गदूतों को। एक लेगियोन कितना है मालूम है? 6000। कितना? उस जमाने का एक नंबर है लेगियोन। एक लेगियोन का मतलब 6000। मैं चाहिए तो 6000 स्वर्गदूतों को अभी बुला पाऊंगा, लेकिन मेरा हालेलुया राज, my kingdom is not earthly. Hallelujah. मेरा किंगडम अर्थली मतलब शारीरिक दुनिया का राज नहीं है मेरा राज। फिर कौन सा राज है? आत्मिक राज है। हालेलुया। इसलिए चुपचाप रहा। क्यों चुप रहा? क्योंकि जब चुप रहा उनका मन में आप था, इसलिए चुप रहा। वो कुछ बोलेगा तो उनको क्या करने वाला है? छोड़ने वाला। लेकिन वो अपना बचाने के लिए आए नहीं, वो मरने के लिए आया था।
हालेलुया। वो अपना आप सौंप दिया। उनको जानते अगले दिन मेरा मृत्यु होने वाला है। आपको जानते क्या हो गया? आखिरी में यीशु को हालेलुया मार डालने का सजा हो गया। पिलातोस ने बोला देखो हालेलुया इनको लेके जाओ और क्या करो, जैसे तेरा इच्छा है उस रीति में उसको ऊपर करो। यहूदी लोग और पिलातोस का सेना मिलके यीशु को लेके गया कलवारी के क्रूस में। हालेलुया उनको क्रूस में चढ़ाया, उनको क्रूस में चढ़ाया। हालेलुया। जैसे उसका हाथों से खिल्ला मार रहा था, उसका पैरों से खिल्ला मार रहा था, एक कांटे का मुकुट उनका सिर में रखा था। हालेलुया। उनका पूरा शरीर में खोड़ा खाने का वजह से लहू बहा रहा था, पूरा शरीर में दर्द था। हालेलुया। लोग उनका चारों तरफ खड़ा होकर बोला तुम खुद को क्या करो, बचाओ, तुम खुद को बचाओ, तुम मरे हुए लोगों को जीवित किए भविष्यद्वक्ता है। यीशु ने जब धरती में था क्या किया? उन्होंने कोढ़ियों को चंगाई किया, उन्होंने मरे हुए लोगों को जिंदा किया, उन्होंने जो अंधों था उसका आँखों को खोला, गूंगों को बोलने दिया, भूत का शक्तियों का दुष्टात्मा को निकाला। उसी यीशु को देख के अभी दुनिया क्या बोल रहा मालूम है? हालेलुया, तुम इतना बड़ा भविष्यद्वक्ता है ना, अभी अपना बचाओ। यीशु ने क्या किया नहीं, उसका शक्ति यूज किया नहीं। क्यों? चाहिए तो वो एक क्षण सोचेगा तो क्या होने वाला है, ये सारे हालेलुया सेना गिर जाने वाला है, वो अपना बचा पाओगा। लेकिन ऐसे अपना बचाएगा तो हम अपना अपराधों में रहेगा। अपना पाप का बलिदान उन्होंने सब कुछ खुद सह लिया, उस दुख उन्होंने खुद का शरीर में ले लिया। किसके लिए? आपके लिए, मेरे लिए, आपके लिए, मेरे लिए। हालेलुया, हालेलुया। क्रूस पे पड़ा होके उन्होंने कहा हालेलुया, हे पिता, हे पिता, मुझे क्यों त्याग दिया है? एली एली लमा शबक्तानी, अरामिक भाषा में एली एली लमा शबक्तानी अर्थ क्या है? हे पिता, हे पिता, मुझे क्यों त्याग दिया है? स्वर्ग में से पिता परमेश्वर कुछ जवाब दिया नहीं, चुप रहता था। क्यों? क्योंकि वचन में लिखा है, लास्ट वीक मैंने कहा, पिता ने संसार को इतना प्यार करता था, इसलिए उसका एकलौता पुत्र को एक बलिदान जैसे हमें दिया, लाइक ए सैक्रिफाइस, एक बलिदान जैसे हमें बचाने के लिए। कितना लोग आज विश्वास करेगा यीशु मेरे लिए मरा, जीसस डाइड फॉर मी। हालेलुया। पिता ने उनको मेरा जगह में क्या किया? छोड़ दिया। पिता, पिता मुझे क्यों छोड़ा है?
आखिरी में यीशु ने क्या शब्द, शब्द बताया मालूम है? सब कुछ पूरा हुआ है। Everything is fulfilled. Hallelujah. Everything is over. इसका मतलब क्या है मालूम है? दुनिया का सारे इंसान किया सभी पापों का सजा पूरा हुआ है। उनका शरीर में वो ले लिया, अपना श्रापों पूरा उनको ऊपर गया। हालेलुया। अपना बीमारी का सब कुछ दर्द उन्होंने उस क्रूस में उठा लिया। Everything is over, finished, accomplished. धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। आज कौन बोलेगा यीशु मेरा अपराधों को, मेरा पापों को आपको ऊपर में छोड़ देते हैं। मेरा परिवार का विरुद्ध में जो श्राप का शक्ति है उसके लिए आपने क्रूस में मरा। मेरा बीमारी के लिए आपने क्रूस में मरा। जो विश्वास करने वाला के लिए आज भी यीशु का अद्भुत कार्य प्रकट होने वाला है। यीशु का लहू आज भी उनके लिए काम करने वाला है। हो हाशा, यीशु का पवित्र आत्मा का सामर्थ आज भी उस व्यक्ति के लिए काम करने वाला है। The power of his blood, hallelujah. उनका लहू का अधिकार। यीशु का लहू में बहुत बड़ा सामर्थ्य है। यीशु के लहू का शैतान इतना इसलिए डरते हैं क्योंकि शैतान का हार का निशाना है यीशु का लहू। शैतान का हार का निशाना है यीशु का लहू। उस लहू से कलवारी के क्रूस में उन्होंने किया कुर्बान से अपने अपराधों को क्षमा मिला। हे पिता, मुझे क्यों त्यागा है? पिता ने चुप रहा। क्यों चुप रहा? क्योंकि पिता ने उसका इकलौता बेटा को अपने लिए एक कुर्बान जैसे दिया। हम जहां मरना चाहिए था उस जगह कौन मरा? तो कुछ लोग ऐसे पूछते, एक व्यक्ति मरने का जगह में एक व्यक्ति मरा, लेकिन सभी दुनिया का जान के लिए यीशु का मृत्यु कैसे बराबर होने वाला है? मैं आपको बोलना चाहता हूं, एक इंसान का जान का बराबर एक इंसान, सही है ना? एक इंसान का जान का बराबर एक इंसान। लेकिन यीशु एक साधारण इंसान नहीं है, यीशु परमेश्वर है। इसलिए देखो, परमेश्वर ने जान दिया एक इंसान के लिए नहीं है, उस जान का मूल्य इतना ज्यादा है, सारा दुनिया का पापों को ले सकते था, सारे दुनिया को माफ कर सकते था, सभी लोगों को बचा सकते था, क्योंकि एक इंसान का बराबर नहीं है यीशु, वो परमेश्वर है। सबके लिए उनका जान उन्होंने कुर्बान किया। पिता ने उसको अपने लिए त्याग दिया। क्यों? क्योंकि संसार को पिता ने इतना प्यार किया था, आपको प्यार किया था, मुझको प्यार किया था। ये कहानी बता के मैं बंद करने वाला है और आपके लिए प्रार्थना करने वाला है। ये कहानी शायद आपने बहुत बार सुना होगा। This is a famous story.
हालेलुया। ये मूवी भी बन गया है। कहानी क्या है मालूम है? एक नदी का बीच में एक, एक पुल रहते था, एक ब्रिज। वो ब्रिज कैसे ब्रिज था मालूम है? उस नदी से ही बड़ा बड़ा शिप आएगा, जहाज आएगा। उस समय में शिप को जाने के लिए क्या करना पड़ेगा? ये पुल को ऊपर करना पड़ता है। इसे लीवर होते हैं, लीवर घुमा के क्या करना पड़ेगा? बहुत बड़ा मशीनरी है, आपको जानते हैं अभी भी काफी जगहों में इसे ऐसे क्या बोलते हैं, ब्रिज रहते हैं। वो ब्रिज दो भाग बन जाएगा और क्या करेगा, वो ब्रिज ऊपर उठ जाएगा और नीचे से क्या करेगा, जहाज चला जाएगा। उसी ब्रिज से क्या होता है मालूम है, ट्रेन भी जाते हैं। हालेलुया। जैसे जहाज जाएगा फिर क्या होने वाला है मालूम है, जैसे ट्रेन आएगा इस ब्रिज को सीधा करना पड़ेगा। हालेलुया। जैसे ट्रेन आएगा इस ब्रिज को वापस जोड़ेगा। और इस काम करने के लिए उधर कंट्रोल रूम में एक आदमी को रखा था। उसका काम है एक वॉचमैन जैसे, गार्ड जैसे ना, जैसे अपने चेक पोस्ट में रेलवे क्रॉस में गार्ड रहते हैं ना, वही काम है। वो गार्ड रहता था उधर, क्या करेगा वो, जैसे जहाज आएगा, जहाज का हॉर्न बचाएगा, उन्होंने क्या करेगा, ये ब्रिज को ऊपर करेगा। जैसे ट्रेन आने का समय आ जाएगा, उन्होंने ब्रिज नीचे करेगा। एक दिन क्या हो गया मालूम है, उसका बेटा, जो छोटा बेटा था, थर्ड स्टैंडर्ड फोर्थ स्टैंडर्ड में पढ़ाई करने वाले छोटा बच्चा, उस बच्चा को स्कूल में छुट्टी था। बच्चा सुबह पापा को क्या बोला, पापा मैं भी आज आपके साथ में आ, आ, आपका काम का जगह में आ रही। तो पिताजी ने क्या किया, बच्चा को भी लेके गया। बच्चा पिताजी के साथ में दौड़ा दौड़ बैठा, फिर वो खेलने के लिए बाहर चला गया। आजू बाजू में वो खेलते रहता था। कुछ समय बाद में हालेलुया, पिताजी बच्चा को उनका आवाज कुछ, कुछ नहीं सुन रहे। पिताजी जाके देखा तो ये बच्चा कहा क्या हो गया मालूम है, ये जो ब्रिज को ऊपर नीचे करने वाला बहुत बड़ा क्या बोलते हैं, चक्रों होते वैसे, उस जो मशीन रूम के अंदर इस बच्चा गिर पड़ा है। हालेलुया। इस चक्रों के बीच में ये लड़का गिर पड़ा है और पुल तो ऊपर करके रखा है। जहाज जाने के लिए पुल ऊपर किया था, ब्रिज ऊपर किया था, अभी बच्चा कहां गिर पड़ा है? हालेलुया। इस चक्रों का बीच में गिर पड़ा है। पिताजी कोशिश की इनको खींच के निकालने के लिए, लेकिन उसका पैर कुछ उसके अंदर टाइट हो गया है, निकाल नहीं पाऊंगा। उसी समय दूर से ट्रेन का होंगिंग, हॉर्न का आवाज सुना। दूर से ट्रेन आ रही, सिग्नल चालू है। ट्रेन में जो, जो रहते उनको जानता नहीं है पुल अभी तक ठीक किया नहीं। ट्रेन एकदम तेजी से आ रहे। इस आदमी अभी एकदम दुखी हो गया। इनको जल्दी क्या करना पड़ेगा, इस पुल को सीधा, पुल को सीधा करने के लिए मोटर स्टार्ट करेगा, उसका लीवर घुमाएगा, क्या होने वाला है, इस बच्चा मर जाएगा। इस बच्चा इस चक्रों का दांत के अंदर घिस के खत्म होने वाला है।
एक साइड में बेटा को बचाना है, दूसरे साइड में से हजारों लोग एक रेलगाड़ी में आ रहे। अभी उनको ऐसे सवाल हो गया, मैं क्या करूं अभी, क्या मेरा बच्चा को बचाना है, उस हजारों को मैं बचाना है। हालेलुया। अभी कुछ ही क्षण बाकी है। उन्होंने क्या किया मालूम है? उन्होंने आंख बंद करके उस मोटर को स्टार्ट किया। हालेलुया। उसका बच्चा पूरा क्या हो गया मालूम है, एकदम क्या बोलते हैं, हालेलुया, हाल कीमा बन गया समझ लो। हालेलुया। लेकिन वो ट्रेन पुल को ऊपर से चला गया। ट्रेन में बैठा वो लोग को जानता नहीं था नीचे क्या हो रहे। हालेलुया। वो लोग सबके ना खुशी आनंद के साथ में जो उनका कामों कर उस कामों में व्यापृत होकर वो लोग क्या किया, चला गया। लेकिन नीचे क्या हो रहा था? नीचे एक पिताजी का दिल पूरा हालेलुया टूट रहा था। हालेलुया। यही हो गया कलवारी का क्रूस में। पिता मुझे क्यों त्यागा करके यीशु ने क्रूस में चिल्लाया, हल पुकारा, रोया। पिता ने आंख बंद करके हालेलुया उस क्रोध का अग्नि में उसका पुत्र को राख बनने के लिए दिया। किसके लिए? मेरे लिए, आपके लिए। That is the secret of cross, my dear church. Hallelujah. क्रूस का, सलीब का मतलब, क्रॉस का मतलब वो ये मेरा प्यारे शिशु, क्रॉस का मतलब उस क्रूस में यीशु ने आपके लिए, मेरे लिए, आपने जो पाप किया, मैंने जो पाप किया, उस पाप के लिए उसका आखिरी बूंद लहू भी बहाया। और उन्होंने क्या कहा मालूम है? अभी पाप के लिए आगे कुछ कुर्बान करने का जरूरत, आगे, आगे पाप के लिए अब दस दिन उपवास बैठने का जरूरत नहीं है, आपका शरीर को पीड़ा देने का जरूरत नहीं है, सब कुछ उन्होंने सह लिया। Can you believe that? Hallelujah. आपका पाप के लिए सब कुछ उन्होंने किया। आपको क्या करना है? सिर्फ विश्वास करना है। यीशु मैं विश्वास करता हूं। ये खड़ा हो जाइए। I am going to pray. Hallelujah. मैं प्रार्थना करने के लिए जा रहा हूं। ऐसे विश्वास करो, यीशु का लहू आपके लिए बहाया था। The blood of Jesus, the blood of Jesus, that's, that was for your salvation. आपका उद्धार के लिए, आपका छुटकारा के लिए, आपका चंगाई के लिए उन्होंने कोड़ा खाया। वचन में क्या लिखा है मालूम है? उन्होंने कोड़ा खाने से हम चंगा हो गया। आप यीशु के पास चंगाई के लिए आते हैं, लेकिन आप क्यों चंगाई हो रहे मालूम है? क्योंकि आपका बीमारी का दर्द उन्होंने क्रूस में उठाया, इसलिए अब चंगाई हो रहे। आपका बदले में आपका दर्द को उन्होंने उठाया। कुछ लोग ऐसे कहो, प्रभु आपका कोड़ा खाना से I am healed, I am healed, मैं चंगा हुआ है। शगबना रगा जगा शदे। मत सोचो जो प्रार्थना चलाने वाला पास्टर के हाथ में कुछ सामर्थ्य है इसलिए आपको चंगाई मिल रही। काफी लोगों का सोच क्या है मालूम है? वो पास्टर के पास काफी पावर है। No my dear church, I am an ordinary person just like you, but I believe in Jesus Christ who is ready to heal, who is ready to हो शामान आराम थोना।
मेरे पास कुछ शक्ति नहीं है, मेरे पास कुछ शक्ति नहीं है। I am just an ordinary person like you, I am just an ordinary person like you. मैं आपका जैसे एक मामूली इंसान है। हालेलुया। फिर किसके पास शक्ति है? उसका लहू में उन्होंने कोड़ा खाने के कारण से अब चंगा हो गया। आपका शरीर में जो दर्द आप अभी अनुभव कर रहे हैं, उस जगह यीशु ने दर्द उठाया। आपका घर में जो श्राप है, उस श्राप का जगह में यीशु ने क्या किया? आपके लिए श्रापित हो गया। कितना लोग बोलेगा यीशु मुझे समर्पण करते हैं, आपका लहू का द्वारा, क्रूस में बहा लहू का द्वारा मुझे चंगाई दे दो, मेरे घर के अंदर शांति दे दो, मेरे घर के अंदर काम कर रहे अंधकार का शक्तियों को हटाओ, उस श्राप का शक्तियों को हटाओ। मेरा हाथ में सामर्थ्य नहीं है, लेकिन जिस यीशु के बारे में मैंने बताया, उस यीशु ने कोड़ा खाने का कारण से, उस यीशु ने कोड़ा खाने का कारण से आप चंगाई हुआ है। You are healed because of him. हो सभी लोग, एवरीबॉडी प्रे, एवरीबॉडी प्रे, सभी लोग साथ में।
भय और भीति निकल गया, दिल में शांति भर गया। भय और भीति निकल गया, दिल में शांति भर गया। अब तो मैं आजाद हूँ, अब तो मैं आजाद हूँ।